हेलो फ्यूचर कंपनी सेक्रेटरीज, बेटा आईसीएसआई ने जून 23 की जो पासिंग परसेंटेज दी है वो बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। ये तो आप सब लोगों ने सुन लिया होगा कि सर मॉड्यूल वन का 5.85% रिजल्ट आया है एंड मॉड्यूल टू का 13.05। लेकिन यहाँ बच्चों के मन में सवाल है कि सर आईसीएसआई पास नहीं कर रहा या बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं पास होने लायक। बेटा आप देखिए, अगर आईसीएसआई पास नहीं करना चाहता तो वो मॉड्यूल टू में मॉड्यूल वन से डबल से भी ज़्यादा परसेंटेज क्यों देता क्लियर करके। तो इससे ये बात तो क्लियर है कि आईसीएसआई अगर आप डिजर्व करते हो तो वो आपको ज़रूर पास करने की कोशिश करता है। अब सर जिन बच्चों का रिजल्ट क्लियर नहीं हुआ उनके लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, वो लोग कैसे अपनी पढ़ाई को शुरू करें? अमित सर बिल्कुल ब्लैंक हो गए हैं, मॉड्यूल टू की कोचिंग ले रहे थे, अब उसे बीच में ड्रॉप करें या क्या करें? इन सारे सवालों के आंसर लेके मैं आ रहा हूं आपके सामने ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को सुबह ग्यारह बजे। यस बच्चे, यू हर्ड इट राइट, सुबह ग्यारह बजे हम मिलेंगे और आगे की स्ट्रैटेजी को डिसाइड करेंगे और मैं आपको कौन-कौन से लेक्चर्स, अपने कौन-कौन से नोट्स, केस स्टडीज, क्या-क्या चीज़ें मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर सकता हूँ, वो सारी चीज़ों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे।